नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में और सूर्य ग्रहण के इस विशेष एपिसोड में। क्या आपको मालूम है कि ग्रहण से पहले क्या क्या करना चाहिए, ग्रहण के दौरान क्या क्या करना चाहिए और ग्रहण के बाद में क्या क्या करना चाहिए और विशेष उपाय क्या कर सकते हैं ग्रहण पर? यदि आपको नहीं पता है तो यह सब कुछ जानकारी मैं आपको इस एपिसोड में दे रहा हूं। कोई ग्रहण किसी देश में दिखाई दे या ना दे, उससे कोई अंतर नहीं पड़ता। ग्रहण का प्रभाव मनुष्य के जीवन पर उतना ही पड़ेगा चाहे वह उस स्थान पर दृश्यमान हो अथवा नहीं। पूरी पृथ्वी टुकड़ों में बटी हुई नहीं है, यह अपने आप में एक साकार पिंड है और मनुष्य इस साकार पिंड पर रहने वाला एक चैतन्य प्राणी है। अतः इस चैतन्य प्राणी पर किसी भी देश में ग्रहण होने पर प्रभाव अवश्य ही पड़ेगा। चंद्र ग्रहण हो या सूर्य ग्रहण, ग्रहण के समय करने के लिए कुछ कार्य और कुछ सावधानियां हमारे शास्त्रों में हमारे ही फायदे के लिए बतलाई गई है। सबसे पहले मैं आपको वो बता रहा हूं कि ग्रहण लगने से पहले आपको क्या क्या करना है। ग्रहण के दिन सूतक काल में पत्ते, तिनके, लकड़ी और फूल नहीं तोड़ने चाहिए, बाल अथवा वस्त्र नहीं निचोड़ने चाहिए, मंजन नहीं करना चाहिए। ग्रहण के पश्चात में ये सभी कार्य कर सकते हैं। ग्रहण में 3 प्रहर अर्थात लगभग 9 घंटे पहले खाना नहीं खाना चाहिए। कोई भी वृद्ध हो, छोटे बच्चे हो या रोगी हो, वो 1.5 प्रहर से पूर्व अर्थात लगभग 4.5 घंटे पहले तक खाना खा सकते हैं। लेकिन विशेष परिस्थितियां हो तो खाना खाना ही पड़ता है, खाना खाना ही चाहिए। लेकिन सामान्यतः हमारे शास्त्रों में ये नियम दिए हुए हैं, यदि ये पालन हो सकते हैं तो जरूर करने चाहिए। ग्रहण वेद के पहले जिन पदार्थों में चाहे वो कुश हो या तुलसी की पत्तियां डाल दी जाती, तुलसी पत्र डाल दिए जाते हैं, वे पदार्थ दूषित नहीं होते। पके हुए अन्न का त्याग करके उसे जानवरों को या पक्षियों को डाल दिया जाना चाहिए। ग्रहण के पश्चात में स्नान करके नया भोजन बनाना चाहिए, नया खाना बनाना चाहिए और वो ग्रहण करना चाहिए। ग्रहण वेद के प्रारंभ में या तिल या कुश मिलाए हुए जल का उपयोग भी बहुत जरूरी स्थिति में ही करना चाहिए और ग्रहण शुरू होने से अंत तक अन्न या जल ग्रहण नहीं करना चाहिए। सूतक लगने के बाद से ही गर्भवती स्त्रियों को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। ग्रहण काल में सूर्य से पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट रेज निकलती है जो गर्भस्थ शिशु के लिए हानिकारक होती है। यदि आपके घर में ही मंदिर है तो सूतक लगते ही उसके कपाट बंद कर दें या फिर मंदिर को पर्दे से ढक दें। अब मैं आपको ग्रहण काल के दौरान क्या क्या करना चाहिए और क्या क्या नहीं करना चाहिए ये बतला रहा हूं।
ग्रहण के समय गुरु मंत्र, इष्ट मंत्र या भगवान का नाम जपना अवश्य चाहिए। न करने से मंत्र में मलिनता प्राप्त होती है, अर्थात जो आपने गुरु मंत्र लिया हुआ है वो इस समय काल के दौरान नहीं जपते हैं तो एक प्रकार से ये कहा जाता है कि मंत्र अशुद्ध हो जाता है, मंत्र में मलिनता आ जाती है। ग्रहण के समय संयम रख करके जप ध्यान करने से कई गुना फल प्राप्त होता है। ग्रहण के समय या ग्रहण के स्पर्श के समय स्नान और उसके मध्य में हवन, देव पूजन और श्राद्ध तथा अंत में सचौल स्नान अर्थात वस्त्र सहित स्नान करना चाहिए। स्त्रियों को सिर धोकर के स्नान करना चाहिए। ग्रहण के समय आम भाषा में बोलते हैं ताला खोलना, ठीक, ताला नहीं खोलना चाहिए, सोना नहीं चाहिए, मलमूत्र का त्याग नहीं करना चाहिए, मैथुन नहीं करना चाहिए और खाना नहीं करना चाहिए। ये सभी कार्य वर्जित है। ग्रहण के समय कोई भी शुभ या नया कार्य शुरू नहीं किया जाता है। ग्रहण के समय में गायों को घास, पक्षियों को दाना, जरूरतमंदों को वस्त्र दान या अन्न दान अर्थात जो गेहूं का दान है, साबुत दान है, वो करने से अनेक गुना पुण्य फल प्राप्त होता है। जो गर्भवती महिलाएं हैं, गर्भवती बहनें हैं, उनको ग्रहण के समय विशेष सावधान रहना चाहिए। 3 दिन या 1 दिन उपवास करके स्नान दान आदि का ग्रहण में महाफल है, किंतु छोटे बच्चे, नवजात बच्चों की मां को, गृहस्थन को ग्रहण और संक्रांति के दिन उपवास नहीं करना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को अपना खास ख्याल रखना चाहिए, उन्हें किसी भी तरह का काम नहीं करना चाहिए। ग्रहण काल में घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए और ग्रहण दर्शन तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, स्पेशली उन लोगों को जिनकी राशि पर ग्रहण है और जिस नक्षत्र में ग्रहण है। तो मृगशीर्ष नक्षत्र से आर्द्रा नक्षत्र तक ये ग्रहण चलेगा। ऐसी स्थिति में दोनों नक्षत्र वाले जातकों को नक्षत्र के दर्शन नहीं करने चाहिए। मिथुन राशि में यह ग्रहण घटित होगा तो मिथुन राशि वालों को भी यह ग्रहण नहीं देखना चाहिए। उल्टा जहां तक हो सके जो भी दान धर्म कर सकते हैं, पूजा पाठ कर सकते हैं, वो करना चाहिए। ग्रहण काल में भोजन पकाना या भोजन नहीं खाना चाहिए। यदि आपने भोजन किया है तो उतने वर्षों तक ऐसी मान्यता है कि नरक में वास करना पड़ता है। ठीक, चंद्र ग्रहण में 3 प्रहर पूर्व भोजन नहीं करना चाहिए। एक प्रहर का अर्थात है 3 घंटे। बूढ़े, बालक और रोगी एक प्रहर पूर्व खा सकते हैं। मान्यताओं के अनुसार गर्भवती महिला हो, कुछ सब्जी काटना, कपड़े सिलना या उधेड़ना नहीं चाहिए। इससे होने वाले बच्चे के शारीरिक दोष या रोगग्रस्त होने की संभावना पैदा हो जाती है। ग्रहण के समय में तेल लगाना, पानी पीना, बाल बनाना, शारीरिक संबंध बनाना, मंजन करना, वस्त्र निचोड़ना, ताला खोलना आदि वर्जित है।
ग्रहण काल के दौरान सोना नहीं चाहिए, ऐसे करने से व्यक्ति रोगी बन जाता है, रोगी हो जाता है। मालिश या उपटन लगाने से कुष्ठ रोग होते हैं और स्त्री प्रसंग से अगले जन्म में सुअर की योनि मिलती है। ये सभी कुछ शास्त्रों में लिखा हुआ है, ये सभी कुछ ग्रंथों में लिखा हुआ है। ग्रहण के दिन पत्ते, लकड़ी और फूल नहीं तोड़ना चाहिए। अब बात करते हैं कि सूर्य ग्रहण के बाद में क्या करें। तो ग्रहण काल में स्पर्श किए हुए वस्त्र आदि की शुद्धि के लिए बाद में उसे धो देना चाहिए तथा स्वयं भी वस्त्र सहित स्नान करना चाहिए। ग्रहण के समाप्त होने के बाद में गर्भवती महिलाओं को स्नान जरूर करना चाहिए। ग्रहण के समाप्त होने के बाद में घर में गंगाजल छिड़क करके शुद्धिकरण करें। एक छोटे से पात्र में आप पानी ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा गंगाजल डाल दीजिए। कोई भी पुष्प हो, नहीं तो दूर्वा हो, दूर्वा हाथ में लेकर के उसमें डुबो डुबो करके ठीक आपके घर में जो भी शुभ स्थान है, चाहे वो रसोई हो, चाहे रूम हो, बाथरूम में नहीं करना है, शुभ स्थानों पर ये जल छिड़कना है। सूते के बाद में पीने का पानी बदल दें। जो भी पानी आप रखते हैं, चाहे वो कैंपर रखते हैं, ठीक है, चाहे और किसी मटकी रखते हैं और कोई बर्तन में पानी रखते हैं, उन सब पानी को गिरा करके आपने नया पानी भरना है, शुद्ध जल आपने भरना है और शुद्ध जल ही पीना है। गांवों में आज भी ये परंपरा है कि ग्रहण के बाद में वापस पानी भरने जाते हैं। सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद में जो भी गरीब है या जरूरतमंद है उन्हें कपड़े, खाना आदि दान करना चाहिए। ग्रहण के बाद में पुराना पानी और पुराना अन्न फेंक देना चाहिए, जो भी पका हुआ है वो फेंक देना चाहिए तथा भोजन नया पका करके खाएं और ताज़ा पानी भर करके पिए। भगवान वेदव्यास जी ने बहुत ही परम हितकारी वचन कहे। सामान्य दिन से चंद्रग्रहण में किया गया पुण्य कर्म, जप, ध्यान, दान आदि 1 लाख गुना और सूर्य ग्रहण में 10 लाख गुना फलदायी होता है। यदि गंगाजल पास में हो, अर्थात गंगा किनारे के तीर्थ स्थानों में चंद्रग्रहण में 1 करोड़ गुना और सूर्य ग्रहण में 10 करोड़ गुना फलदायी होता है। और इसीलिए लोग जब भी ग्रहण होता है तो ज़्यादातर लोग जो भी धर्मात्मा है, जो भी बहुत ज़्यादा आस्तिक है, वो तीर्थ स्थानों पर जाते हैं। सूर्य ग्रहण पर शांति के लिए कुरुक्षेत्र मशहूर है और चंद्र ग्रहण पर शांति के लिए, स्नान ध्यान के लिए, दान कर्मों के लिए काशी प्रसिद्ध है। ग्रहण के समय गुरु मंत्र, इष्ट मंत्र या भगवान नाम जप अवश्य करना चाहिए। न करने से मंत्र को मलिनता प्राप्त होती है। ग्रहण के अवसर पर दूसरे का अन्न खाने से 12 वर्षों तक एकत्र किया हुआ सब पुण्य नष्ट हो जाता है, ऐसी मान्यता है।
अब इस ग्रहण काल में विशेष उपाय क्या कर सकते हैं वो जान लीजिए। तो जो आपके काम का है वो उपाय आप जरूर करने का प्रयास करें। ग्रहण लगने के बाद में घी और खीर से हवन करें, इससे आपको आर्थिक लाभ होगा और लंबे रोगों से छुटकारा मिल जाएगा। यदि आपकी कुंडली में चंद्रमा निर्बल है तो ओम चम चंद्रमा से नमः मंत्र का जाप करें। और यदि आपकी कुंडली में सूर्य निर्बल है, सूर्य कमजोर है, सूर्य नीच राशि का है, सूर्य राहु या केतु के साथ में, ऐसी स्थिति में आप ग्रहण काल के दौरान ओम घृणी सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप करें। सूर्य ग्रहण पितृदोष निवारण के लिए भी बहुत उपयुक्त माना जाता है। तो सूर्य ग्रहण में जिन लोगों को भी ऐसा लगता है कि उन्हें पितृदोष है या उनके पितृ कुपित है, उनके पितृ शांति नहीं पाए हुए हैं, ऐसी स्थिति में ग्रहण काल में ओम पितृदेवोभ्य नमः, बहुत छोटा सा मंत्र है और हर किसी को यह मंत्र जाप करना चाहिए, ज्यादा शुभ रहेगा। मंत्र एक बार फिर बोल देता हूं, ओम पितृदेवोभ्य नमः। इस छोटे से मंत्र का जितना हो अधिक से अधिक जाप करें। यदि आपकी कुंडली में सूर्य या चंद्रमा से संबंधित दोष है, अर्थात सूर्य के साथ में राहु या केतु है या चंद्रमा के साथ में राहु या केतु है, ऐसी स्थिति में ग्रहण दोष घटित होता है, तो ग्रहण का समय इनका उपचार करने के लिए बहुत ज्यादा शुभ माना गया है। यदि आप किसी तीर्थ स्थान पर है तो वह स्नान ग्रहण से पहले भी करें और ग्रहण समाप्त हो जाए उसके बावजूद भी, उसके बाद में भी करें और उसके पश्चात में जप और दान करें। ग्रहण की समाप्ति के बाद में पुनः स्नान करके जो भी तीर्थ स्थान में मंदिर है वहां का दर्शन जरूर करें। ग्रहण के उपरांत स्नान करके यथासंभव किसी जरूरतमंद को दान करें तो आपको इस ग्रहण का शुभ फल प्राप्त होगा। अब इसमें विशेषता क्या है या विशेष रूप से क्या ध्यान रखना है कि ग्रहण के दौरान आपको तुलसी पत्र तोड़ना निषेध है, इसलिए सूतक से पहले ही तुलसी पत्र तोड़कर रख लें या कुश को इकट्ठा करके रख लें। दूध और दही में भी तुलसी पत्र डाल दें तो वो शुभ रहता है, शुद्ध रहता है। यदि कुछ विशेष भोजन है जो आप फेंकना नहीं चाहते हैं तो उसमें सूतक से पहले ही तुलसी पत्र डाल दें। सूतक के दौरान भोजन नहीं बनाना है। सूतक से पहले भी जो भोजन तैयार कर लिया है उसको सूतक से पहले ही खा लें। जो समय काल मैंने बतलाया है वो समय काल से पहले आप उसे समाप्त कर लें। और यदि खाना बच जाता है तो उसे पशु पक्षियों को डाल देना चाहिए। ग्रहण के समय काल में धार्मिक पुस्तकें पढ़ें, अच्छे विचार और भाव मन में लाएं, अपनी सोच को, अपनी थिंकिंग को पॉजिटिव रखें। विशेष तौर पर जो गर्भवती महिलाएं क्यों उनका सीधा प्रभाव आपके होने वाले बच्चे पर पड़ता है, इसलिए सोच को पॉजिटिव रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है।
स्नान करके भगवान का मनन करें, जो भी आपके आराध्य इष्ट देव है उनका ध्यान करें। ग्रहण के इस बहुमूल्य समय का जितना ज़्यादा हो सके, यथाशक्ति हो सके, इस समय का सदुपयोग करना आपके लिए कल्याणकारी होगा, आपके लिए शुभ रहेगा। मैंने बहुत ही छोटा सा प्रयास किया है। सिंपल वे में ये बोल सकते हैं कि एक कण जो होता है उस कण से भी कम मैंने प्रयास किया है, लेकिन इस कण का आपके जीवन में कितना आप प्रयोग कर सकते हैं, कितना योगदान ले सकते हैं, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने अपना कर्म किया है, आपको क्या कर्म करना है इस सूर्य ग्रहण के समय में, इससे पहले और इसके बाद में, यह सब आपको विचार करना है। इसमें से जो भी आपके योग्य है, जो भी आपके ध्यान देने योग्य है, जो भी आपको ग्रहण करने योग्य है, वह सब आपका है। एक बार फिर मैं कहना चाहता हूं, मेरा ये प्रयास है आपके किसी योग्य काम आए तो बहुत ही शुभ होगा, बहुत ही उचित रहेगा और आप सभी के लिए कल्याणकारी होगा, क्योंकि मेरा ये उद्देश्य ही आपको जानकारी प्रदान करना है। ग्रहण से संबंधित बहुत सारे एपिसोड हमने बनाए हैं, वो बनाए इसीलिए कि ये वर्ष में दो सूर्य ग्रहण होंगे, जो एक भारत में दिखाई देगा, दूसरा नहीं। तो इस सूर्य ग्रहण का विशेष महत्व है, क्योंकि छह छह ग्रह वक्री है इस समय काल में, इसलिए इसकी बहुत ज़्यादा उपयोगिता देखते हुए मैंने बहुत सारे एपिसोड बनाए हैं, चाहे वो सूतक के माध्यम से हो, चाहे आपकी कुंडली में जो ग्रहण योग है उसके लिए हो, ग्रहण का राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व क्या पड़ेगा, क्या प्रभाव पड़ेगा उसके लिए हो, ग्रहण में आपकी राशि के अनुसार क्या दान करना है उस संबंधित हो, और ग्रहण पर आपकी राशि को क्या फल मिलेंगे उससे संबंधित हो। सभी का मैंने अलग अलग से एपिसोड बनाकर चैनल पर डाला है। आपने सिर्फ उसको देख करके जो आपके योग्य है, जो आपको सही लगता है, उसे ग्रहण करना है। आज बस इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल करें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। बहुत बहुत धन्यवाद।